तो देखो, जब बात आती है वर्कआउट्स की और training की, तो रेपिटेशन ये एक ऐसा फैक्टर है कि मैं अगर किसी भी वर्कआउट करने वाले बंदे की training में या किसी एक एथलीट की training में सिर्फ Rep Range को ही अगर चेंज कर दूँ, इस एक फैक्टर को कंप्लीटली अगर चेंज कर दूँ, तो उससे मिलने वाले रिजल्ट्स, उसकी training के रिजल्ट्स, डाइट के जो हाइपोट्रॉफी है, strength है, स्टेमिना, एंड्योरेंस है, सब कुछ टोटली चेंज आएगा। बॉडी के रिजल्ट्स बिल्कुल ही डिफरेंट होंगे। तो अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ये बात आपको पता है। अब आप काफ़ी जगहों पे ना ये देखोगे YouTube पे कुछ लोग कहेंगे four to six repetition is best, कुछ लोग कहेंगे eight to twelve is best, कुछ लोग कहेंगे फिफ्टीन प्लस जाओ, और कुछ तो कहेंगे गिनो ही मत, बस करते जाओ। तो आपको फॉलो क्या करना है, कौन सी रेपिटेशन रेंज आपके लिए बेस्ट है और कौन सी आपको चूज़ करनी चाहिए अपने गोल्स के अकॉर्डिंग। तो ये सब समझने से पहले आप सबसे पहले ये समझ लो कि आपको किसी भी एक एथलीट को देख करके उसे फॉलो नहीं करना है। हो सकता है जिस एथलीट को आप देख रहे हो वो एक पावर लिफ्टर है, तो फिर वो सिर्फ चार से छः Rep Range में ही ट्रेन कर रहा होगा। आप कहोगे यार एट टू ट्वेल्व इज बेकार है, फिर तो वो उसके फिजिक और उसकी strength को देख के आप लोगों को यही लगेगा कि eight to twelve repetition is waste. जिसको आप बॉडी बिल्डर को देखोगे, आप देखोगे कि यार वो आठ से बारह में ट्रेन कर रहे हैं, then below eight is waste and below मतलब above twelve is also a kind of बेवकूफ़ी। तो और आप किसी एक एंडोरेंस एथलीट को देखोगे तो आप देखोगे कि वो पचास, सौ, डेढ़ सौ रेप भी कर रहा होता है किसी किसी सेट के अंदर। अब आपको लगेगा यार दस पाँच से क्या होगा, पंद्रह बीस से क्या होगा, सौ डेढ़ सौ रेप करते हैं। तो अब यहाँ पे आपको मैच्योरिटी के साथ ये समझना ज़रूरी है कि ये तीनों ही अलग अलग गोल्स के लिए टारगेट कर रहे हैं। आपको किस गोल के लिए टारगेट करना है, ये सब जो है, मतलब क्या आपका गोल होना चाहिए, उसके लिए कैसी रेपिटेशन रेंज होनी चाहिए और कब तक होनी चाहिए, ये सभी चीज़ें जो है ना इस वीडियो के खत्म होते होते आपको हंड्रेड परसेंट क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी, ये मेरी गारंटी है। अब सबसे पहले ये समझो आपकी बॉडी में तीन चीज़ें होती हैं। पहली चीज़ मसल strength और मसल साइज़, सेकेंड चीज़ मसल का साइज़ और उसकी shape, that is hypertrophy. Third चीज़ आती है कि एंडोरेंस। तो ज-, अगर आप, अगर आप अपनी बॉडी के अंदर सिर्फ strength को टारगेट कर रहे हो तो उससे आपकी मसल का साइज़ बहुत बड़ा होता है और उसके लिए आपके लिए बेस्ट रेपिटेशन रेंज रहेगी फोर टू सिक्स। यानी एक आपको एक ऐसा वेट लेना है, उतना हैवी वेट लेना है जिससे आप चार रेप कर पाओ मिनिमम या तीन रेप कर पाओ मिनिमम और मैक्सिमम आप छः ही कर पाओ, उससे आगे आपका होना ही नहीं चाहिए। तो उतना हैवी वेट आपको ट्रेन करना पड़ेगा। और जब आप इतना हैवी वेट लिफ्ट करोगे तो उससे आपकी मसल की साइज़ बढ़ेगा और आपकी मसल की strength बहुत बढ़ेगी, ठीक है। सेकंड चीज़ आती है कि एट टू ट्वेल्व रेपिटेशन। अब होता क्या है, यानी आपको ऐसा वेट लेना है जिससे आप मिनिमम एट कर पाओ और मैक्सिमम ट्वेल्व रेप कर पाओ। अब इससे आपकी बॉडी में strength भी आएगी, साइज़ भी आएगा और शेप भी आएगी, बट तीनों आएगी मॉडरेट लेवल पे। क्योंकि जब आप रेपिट, जब आप फर्स्ट कैटेगरी की Rep Range में ट्रेन कर रहे हो यानी फोर टू सिक्स, तो अंधी strength आएगी, मतलब अंधी क्या मतलब आप भीम नहीं बन जाओगे, बट हाँ आपकी strength मेनली टारगेट हो रही है, आपका मसल का साइज मेनली टारगेट हो रहा है, बट वहाँ पे शेप टारगेट नहीं हो रही, शेप नहीं आएगी आपकी muscles में, ठीक है।
लेकिन जब आप, आप एट टू ट्वेल्व में ट्रेन करोगे तो आपकी शेप भी आएगी, क्योंकि आप ऑलरेडी इतना ज़्यादा एग्जॉस्ट कर रहे हो अपनी मसल को कि उसे मजबूरन अपनी शेप में आना पड़ेगा और एक्स्ट्रा फैट को वहाँ पे वहाँ पे वो टिक नहीं सकता। और थर्ड कैटेगरी आती है फिफ्टीन प्लस, यानी एंडोरेंस training. अब यहाँ पे क्या होता है, आपने सुना भी होगा एथलीट्स के मुंह से या फिर एथलीट जब training करते हैं कि इस सेट में पचास रेप हैं, फिर अगले में सौ हैं, फिर किसी किसी में मतलब रेपिटेशंस टिल फेलियर आते हैं, यानी मतलब काउंट ही मत करो टू हंड्रेड थ्री हंड्रेड रेपिटेशंस। हाँ जी, ये वो कैटेगरी है जब बात आती है एंडोरेंस की, यानी आपको बस वर्क कराना है अपनी मसल से जितनी देर तक हो सके। तो ऐसे में आप लोग दस पंद्रह रेप से कुछ भी नहीं होगा, पचास साठ Rep Range में एंटर करना ही पड़ता है। तो, तो आपके लिए कौन सी बेस्ट Rep Range है, सबसे पहले ये समझो। देखो आप लोग हो कौन, जो नॉर्मल gym लोग जाने वाले लोग हैं उनको क्या चाहिए होता है, एक हेल्दी बॉडी चाहिए, यानी आपको strength चाहिए, स्टेमिना चाहिए, एंड्योरेंस चाहिए। उसके लिए ऑलमोस्ट हर एक gym गोअर के लिए एट टू ट्वेल्व की जो Rep Range है वो हमेशा हमेशा क्लासिक, स्टैंडर्ड और बेस्ट रहती है, क्योंकि इससे आपकी बॉडी में strength भी आती है, हाइपोट्रॉफी भी आती है, शेप, साइज़ और एंड्योरेंस भी अच्छी खासी डेवलप हो जाती है। You don't need to get into fifteen plus repetitions और one two three rep range, you don't need to do that. लोगों को आप लोग देख रहे होते हैं वो कौन होते हैं? फॉर एग्जाम्पल मैं नाम लेता हूँ अंकित बयानपुरिया। अब आप कहोगे यार वो तो पचास साठ सौ Rep Range में ट्रेन कर रहा होता है, सौ सपाटे पाँच सौ सपाटे, वो सब ठीक है, बट आप ये समझो उस बंदे का बॉडी टाइप क्या है। उस बंदे की जो बॉडी है उसमें strength से ज़्यादा एंड्योरेंस होगी, बहुत ज़्यादा, क्योंकि वो मतलब ट्रेन ही उस चीज़ के लिए कर रहा है। सपाटे, दंड, ये सारे जो वर्कआउट्स होते हैं, ये सारे वर्कआउट्स आपकी एंड्योरेंस को टारगेट करते हैं। कभी आप किसी को ये नहीं सुनोगे कि वो सपाटे या दंड में अपना पी आर चेक कर रहा है, वन रेप मैक्स वहाँ ट्राई नहीं होता। बट आप स्क्वाट्स में, डेडलिफ्ट में, बेंच प्रेस में, इनमें आप ज़रूर देखोगे, क्योंकि training टाइप डिफरेंट है। जिन पावर लिफ्टर्स को आप देख रहे होते वर्कआउट करते वो लोग होते पावर लिफ्टर्स, उन्हें चाहिए strength. तो अब बात आ रही है कि पावर लिफ्टर्स की, जिन्हें आप लोग देखते हो four to six rep range में ट्रेन करते हुए। अब उन लोगों को ना शेप से कोई मतलब नहीं होता, उन्हें चाहिए मसल साइज़ और मसल strength जितनी हो सकती है। तो वो लोग फोर टू सिक्स में ट्रेन करते हैं कि अभी भी आप सिंघा या फिर आप बड़े जो पावर लिफ्टर्स हैं आप उनको नहीं देखोगे, वो twenty thirty fifty rep range में जाएंगे। वो दो सौ किलो वेट से दो रैप, तीन रैप, दो रैप, तीन रैप ऐसे ट्रेन कर रहे होते हैं। उन्हें strength चाहिए, strength चाहिए, उन्हें शेप नहीं चाहिए। बट जो बात आती है बॉडी बिल्डर्स की, उन्हें चाहिए होती है shape, only and purely shape, उन्हें strength से कोई मतलब नहीं होता। वो लोग तो एक जो बॉडी बिल्डर होता है अपने सीज़न के अकॉर्डिंग, अगर वो कटिंग वाले सीज़न में तो हो सकता है वो पाँच किलो के डंबल से भी वर्कआउट कर रहा हो अपना सारा का सारा। हो सकता है जब वो बल्क वाले फेज में तो शायद वो सौ, डेढ़ सौ, ढाई सौ, तीन सौ किलो पे भी जा रहा हो। अब बात आती, तो ये बात हो गई बॉडी बिल्डर्स की, और उससे पहले हमने पावर लिफ्टर्स को डिस्कस कर लिया। अब बात करते हैं एंडोरेंस एथलीट्स की। तो अगर आप एंडोरेंस एथलीट्स को देखोगे ना, वो लोग कभी भी पंद्रह बीस, पंद्रह बीस रेप में ट्रेन नहीं करेंगे, वो इससे भी ऊपर जाते हैं, पचास, साठ, सौ, डेढ़ सौ, ढाई सौ रेपिटेशन की रेंज में भी जाते हैं। वहाँ पे उन्हें अपनी मसल को एंड्योरेबल बनाना है कि वो बहुत ज़्यादा देर तक लोड ले सके।
They don't want strength, उन्हें strength से कोई मतलब नहीं होता, उन्हें शेप से मतलब नहीं होता, उन्हें एंड्योरेंस चाहिए होती है। इसलिए उनकी बॉडी के अंदर फैट परसेंटेज भी काफ़ी कम होता है, क्योंकि वो इतना ज़्यादा वर्क करा रहे होते हैं अपनी मसल के अंदर कि उसके अंदर उसके आसपास फैट टिक ही नहीं सकता। तो अगर आप एक नॉर्मल gym गोअर हो या अपनी, तो अब आपके लिए Rep Range कौन सी बेस्ट रहेगी? देखो एवरेज लोगों के लिए, जो लोग gym जाते हैं उनके लिए बेस्ट है कि वो eight to twelve rep range में ट्रेन करें। ये उनके लिए one of the best results ला के देगा, चाहे वो strength हो, स्टेमिना हो या एंड्योरेंस। तो अब यहाँ पे आपको क्लैरिटी आ गई होगी कि आपको अपने गोल के लिए कौन सी Rep Range चूज़ करनी है। अगर आप strength को टारगेट कर रहे हो then go for four to six, endurance then go for fifteen plus, and अगर आप एवरेज एक अच्छा शेप चाहते हो then you should be training in eight to twelve repetitions. That's it, done.